नमस्कार, हफ्ते की बात में एक बार फिर से आपका स्वागत है। पूर्व राष्ट्रपति प्रणव मुखर्जी के नागपुर में उद्बोधन के बाद अनेक तरीके की बातें मीडिया में आ रही हैं। एक तरफ कांग्रेस कह रहा है कि उन्होंने RSS को उनका आईना दिखाया है, वहीं दूसरी तरफ लोगों को लग रहा है कि एक डायलॉग का प्रोसेस जो है इससे स्टार्ट होगा। इन्हीं पे बात करने के लिए उर्मिलेश एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं। न्यूज़क्लिक में आपका स्वागत है उर्मिलेश।
Thank you.
तो पूर्व राष्ट्रपति नागपुर जाते हैं, mohan bhagwat के साथ स्टेज भी शेयर करते हैं और nationalism प्लूरलिज्म की बात कर रहे हैं। ये जो पूरा स्पीच है प्रणव मुखर्जी का, वहाँ पे जो भाषण है उसमें अनेक तरीके की वो बातें तो कर रहे हैं, पर RSS के इतिहास में नहीं जा रहे हैं। अगर इस स्पीच को एक पूरे संदर्भ में रखा जाए तो उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, जनरली अपने देश में जो एक परंपरा रही है कि पूर्व राष्ट्रपति राष्ट्रपति पद से उतरने के बाद लोग आ, दो चीज़ें नहीं करते हैं। एक तो राजनीतिक गतिविधियों में ज़्यादा नहीं लिप्त होते और दूसरा कंट्रोवर्सीज से बचते हैं और कंट्रोवर्शियल फोरम्स पे नहीं जाते हैं। प्रणव मुखर्जी के भाषण पर मैं ज़रूर आऊँगा जो आपने कहा, आ, लेकिन इसके पहले ये बताना ज़रूरी है कि prime minister sorry former prime minister president के रूप में प्रणव मुखर्जी ने इन दोनों जो बातें हैं उन दोनों से भटकाव साफ साफ दिखाई देता है। पहली बात कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ चाहे देश का जितना बड़ा आज संगठन हो गया हो, चाहे उसकी सरकार क्यों न चल रही हो दिल्ली में, लेकिन वह एक कंट्रोवर्शियल ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें किसी को कोई डिस्प्यूट नहीं हो सकता। इसलिए नहीं है कि मैं निजी तौर पे कह रहा हूं या आ, कोई और सोच रहा है या कोई रिसर्चर ये बात कह रहा है। भाई, भारत की निर्वाचित सरकारें जो हैं उस पर कई बार बैन लगा चुकी हैं और बैन कोई क्रांति करने के लिए नहीं लगाई है कि कोई मजदूर या गरीब लोगों की सत्ता कायम करने के लिए काम कर रहे थे, जैसे ब्रिटिश पीरियड में कई बार इस तरह के संगठनों पर बैन लगाया गया था। ये बैन उस पर आपराधिक गतिविधियों में संलिप्त होने के कारण किया गया, गलत कामों में लिप्त होने के कारण किया गया, राजनीतिक दर्शन के कारण नहीं किया गया, बल्कि आपराधिक गतिविधियों के कारण किया गया। तो मेरा ये कहना है कि एक तो ये आ, आ, बात है कि वो एक कंट्रोवर्शियल फोरम है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, और इस तरह के पदों पर बैठे लोग कम जाते रहे हैं, कुछ एक एक्सेप्शंस हैं। दूसरी बात कि उन्होंने आ, जो राजनीतिक, मैं इसलिए कहूँगा गतिविधि में लिप्त होना प्रणवदा का, कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अपने को सांस्कृतिक संगठन कहता है, लेकिन वो पूरी तरह राजनीतिक एक बॉडी है। और अभी जो mohan bhagwat जी हैं, जो उसके सर संघ चालक हैं, मैं मानता हूं निजी तौर पे कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में जो सबसे कुछ प्रतिभाशाली, चतुर और इनोवेटिव किस्म के ऑर्गेनाइजर या संगठक जो रहे हैं उनमें से mohan bhagwat एक हैं। वो खुलेआम राजनीतिक मंचों पर राजनीतिक बातें कहते हैं, राजनीतिक ढंग से रिस्पॉन्ड करते हैं। इसके पहले बाला साहब देवरस जो थे, आ, आ, कुछ साल पहले की बात है, मिसेस गांधी का जब शासन था उस वक्त वो हुआ करते थे, वो भी इन्हीं की तरह काफ़ी नए प्रयोग करते थे, ये भी नए प्रयोग करते हैं। तो कुल मिलाकर मेरा ये कहना है कि दोनों मामलों में कि एक राजनीतिक संगठन तो है ही है वो, भले ही वो अपने को सांस्कृतिक कहता हो, राजनीति को चलाता है, बड़े संगठन को चलाता है, बहुत सारे उसके पास एनजीओज हैं, बहुत सारे कॉलेजेस हैं, बहुत सारे स्कूल्स हैं। तो लेकिन प्रणव मुखर्जी का वहाँ जाना इसीलिए चकित करने वाली घटना है कि पूर्व राष्ट्रपति आमतौर पर ऐसा नहीं करते रहे हैं। दूसरा पहलू अब आप उनके भाषण का देखिए, उनका भाषण प्राचीन इतिहास और मध्यकालीन भारत के बारे में बहुत सारी ऐसी चीज़ें कहता है जो आ, मुझे नहीं लगता है कि RSS को उनसे कोई परहेज है, किसी भी तरह का परहेज। RSS भी लगभग वही बातें कहता है। वो गौरवगान करते हैं अतीत का, लेकिन अतीत के बारे में ये नहीं बताते कि किस तरह की राजशाही थी, किस तरह के राजा महाराजा थे, रिश्ते क्या थे उनके अवाम से, उस समय का समाज कैसा था, उत्पीड़न कैसा था। आप कह रहे हैं कि बहुत महान था, लेकिन उस महानता, यही तो RSS कहता है कि हम उस अतीत में लौटाना चाहते हैं भारत को। भारत को हम उन्नीस सौ सैंतालीस में जो आज़ाद हुआ भारत, हमको, हम उसको अतीत में ले जाना चाहते हैं। दूसरे दल कहते हैं कि नहीं, हम इसको आगे ले जाना चाहते हैं। तो पहली बात तो ये, वो हमलावर कहते हैं बहुत सारे लोगों को, बस ये नहीं बताते कि दूसरे लोग कौन थे। आधुनिक भारत के बारे में जो बातें कुछ कहते हैं वो ले देकर कांग्रेसी जो एक सोच है, नेहरू गांधी वाली सोच है, उसको वो प्रतिपादित करने की कोशिश करते हैं। और RSS ये बातें सुनने का हमेशा से आदी रहा है, लेकिन वो RSS के बारे में कुछ नहीं कहते कि आधुनिक भारत के इतिहास में RSS की क्या भूमिका है।
और RSS का जो फ्रीडम स्ट्रगल है उसमें क्या इन्वॉल्वमेंट रहा है, उसके बारे में भी कोई चर्चा नहीं की गई।
एग्जैक्टली कुछ भी नहीं कहते। और यही नहीं, जब आप आधुनिक भारत की चर्चा कर रहे हैं तो आप कंटेम्प्रेरी इंडिया की चर्चा से बिल्कुल अपने को अलग रखते हैं। ये एक टैक्टिकल है या चालाकी है, चतुराई है, मैं नहीं जानता, लेकिन ये तो प्रणव दा बताएंगे। और वो ये चतुराई है कि आप पिछले चार सालों से RSS की सत्ता चल रही है देश में, संगठन वही चलाता है, सरकार को रिमोट एक तरह से वही नियंत्रित करता है रिमोट से, और कई बार खुलकर भी करता है। और स्वयं प्रधानमंत्री जी कहते हैं, इसके पहले अटल जी कहा करते थे कि उन्हें गर्व है कि वो स्वयंसेवक संघ, स्वयंसेवक हैं, तो सरकार उनकी है। अब सवाल यह है कि चार सालों में सरकार के क्या पॉजिटिव्स हैं, क्या निगेटिव्स हैं, इस पर भी कुछ रोशनी डालते। इस समाज में हेट्रेड जितना बढ़ा है, आप पार्टीशन के दौर की बात देखिए, आज जब आज़ाद भारत हुआ था, कोई बात नहीं।
पार्टीशन के बारे में भी कोई बात नहीं की गई।
और और मैं समझता हूं कि छियालीस सैंतालीस के दौर में जो भारत में हेट्रेड थी उससे भी कहीं ज़्यादा, क्योंकि वहां तो एक विभाजन था।
और छियालीस सैंतालीस के हेट्रेड में RSS का एक बड़ा योगदान, महत्वपूर्ण, उन्होंने इसको एक एक जरिए की तरह यूज़ किया गया है किया है इस हेट्रेड को फैलाने के लिए, पार्टीशन को स्पेशली।
बिल्कुल बिल्कुल। और सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिनको RSS हाल तक अपने एक बहुत ही उनमें खोजता था कि हमारी वैचारिकता उनमें दिखाई देती है, लेकिन जब बैन किया गया था RSS पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की नृशंस हत्या के बाद, तो उस वक्त सरदार पटेल ने ये कहा था कि जिस तरह का जहरीला माहौल बनाया गया, उस जहरीले माहौल ने, और संघ के बारे में उन्होंने ये बात कही थी, उस जहरीले माहौल ने ही राष्ट्रपिता की हत्या, माने उनको उनका उन, उनका खात्मा किया, उनकी हत्या हुई उसी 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 माहौल में। तो मेरा ये कहना है कि आप कुछ भी नहीं बता रहे हैं कि आज जो माहौल है किस तरह का है, यूनिवर्सिटीज़ का क्या हाल है, आप स्कूलों का क्या हाल है, शिक्षा का क्या हाल है, हेल्थ केयर का क्या हाल है, जो समाज में इतना टकराव बढ़ा है विभिन्न कम्युनिटीज़ के बीच में उसका क्या हाल है। तो ये एक बहुत ही चालाकी उनके भाषण में थी।
और mohan bhagwat वही सरसंघ चालक हैं जो बिहार में जाके कहते हैं कि रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज़ का कॉन्स्टिट्यूशन के लिए इनके प्रति कोई इज्जत नहीं है। महिलाओं के बारे में लगातार टिप्पणियां करते रहते हैं। और साथ ही साथ जब देश की बात आती है तो लगातार RSS का ये पोजीशन रहा है कि जो हिंदुस्तान है वो हिंदुओं का है और उसी ढांचे में सभी को रम जाना चाहिए। तो जहां पर आप ये प्लुरलिज्म की बात कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहे हैं, तो ये दोनों विरोधाभासी है, इसके बारे में कहीं कोई चर्चा नहीं है।
और देखिए, उनके सामने, प्रणव मुखर्जी जी के सामने उन्होंने अपने भाषण में बहुत लंबा उन्होंने भाषण किया। इतना लंबा भाषण आमतौर पे पूर्व राष्ट्रपति इंतजार कर रहे हैं और आपको वेलकम करना है, लेकिन बहुत लंबा भाषण था। उस लंबे भाषण में एक तरह से उन्होंने ये भी कह दी बात कि वैसे तो हम सबको साथ लेकर चलने को हम चलेंगे और सभी का भारत है, ये बातें उन्होंने कही, लेकिन उन्होंने सिर्फ हिंदू समाज, हिंदू समुदाय पर जवाबदेही राष्ट्र की डाली अपने भाषण में। दूसरी बात, उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात कह दी, मुझे बहुत हंसी आई उनकी बात सुनकर। उन्होंने कहा कि हम डेमोक्रेसी में या डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन है, वो बार बार डेमोक्रेसी पर अपना जोर दे रहे थे। भाई कैसी डेमोक्रेसी है कि आपके यहाँ जो अध्यक्ष है, आप आपका अध्यक्ष या आपका सर संघ चालक वो मनोनीत होता है, और कौन मनोनीत करता है?
वो लगातार अपर का
जो आउटगोइंग है वो करता है। तीसरी बात कि भाई 1925 से लेकर आज तक आपके जितने सरसंघ चालक हैं वो संजोगवश सभी एक ही समाज से हैं, एक एक्सेप्शन है और वो भी अपर कास्ट ही है।
अपर कास्ट थी।
तो मेरा ये कहना है कि आपका हिंदू समाज क्या सिर्फ एक जाति है, क्या सिर्फ एक वर्ण है, क्या है ये? तो आपके यहाँ न तो समावेशी चिंतन है, न तो आपके यहाँ पार्टिसिपेशन नेतृत्व में सभी वर्गों सभी समुदायों का है, तो आप डेमोक्रेसी कैसे कह रहे हैं, आप डेमोक्रेटिक कैसे आपको कह रहे हैं? आपके यहाँ तो मनोनयन होता है, मनोनयन तो डेमोक्रेसी में संभव नहीं है। तो ये मुझे लगता है कि बड़ा विरोधाभास है और इस पर आ, आ, प्रणव मुखर्जी को जो मानते हैं कि वो डेमोक्रेटिक ट्रेडिशंस की एक तरह से उससे उनका जुड़ाव है, उनको ये सवाल उठाना चाहिए था क्योंकि उनके पहले ये बात बोली गई थी, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं किया।
साथ ही साथ ये भी बातें हैं कि लगातार ऐसे कई संगठन हैं उनके, बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद, जो RSS की एक पार्ट ही है एक तरीके से। कई गौरक्षक ग्रुप्स हैं, वो लगातार सड़कों पे उतर रहे हैं, लोगों को मार रहे हैं, उनके बारे में भी कोई चर्चा नहीं की गई।
बिल्कुल, और ये हाल में एक राष्ट्रपति के रूप में प्रणव मुखर्जी जी को अच्छी तरह मालूम है, जब वो राष्ट्रपति थे अनेक देश में लोगों की हत्याएं हुई हैं। उसमें तो गौरी लंकेश जो कर्नाटक में कन्नड़ भाषा की, अंग्रेजी भाषा की बहुत विदुषी थीं, लेखिका थीं, संपादक थीं, आखिर क्या उनको नहीं मालूम है कि उसमें कौन लोग पकड़े जा रहे हैं? मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कन्विक्शन हुआ है, लेकिन प्रोसेस चल रही है, न्याय अपना काम कर रहा है। कलबुर्गी साहब, प्रोफेसर कलबुर्गी, इतने बड़े इंटेलेक्चुअल, नरेंद्र दाभोलकर, अनेक लोग ऐसे हैं जिन पर तमाम तरह के जो ये पानसारे, गोविंद पानसारे, तो मेरा ये कहना है कि और ये तो बड़े नाम हैं जिनको हम जानते हैं, न जाने इस देश में हाल के वर्षों में कितने लोग हैं जो मारे गए।
कॉमरेड पानसरे,
और ये मैं नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ सरकार इनकी आने के बाद, इसके पहले भी बहुत सारे, आप केरल में देख लीजिए क्या हो रही है स्थितियां, आप दूसरे स्टेट्स में देख लीजिए, इनकाउंटर्स के नाम पर दलित, ओबीसी और अल्पसंख्यक वर्ग के लोगों को मारा जा रहा है। अभी उत्तर प्रदेश में मुठभेड़ हत्या, मुठभेड़ पुलिस कर रही है और मुठभेड़ जो है पूरी तरह स्टेज मैनेज्ड फर्जी है। इन चीज़ों पर आप कह रहे हैं डेमोक्रेसी है, आई मीन किस तरह की डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं? एक और महत्वपूर्ण बात जो प्रणव मुखर्जी के भाषण से मुझे जो समझ में आई कि आज के दौर में उनका वहाँ जाना, देखिए वो RSS वाले स्वयं शर्मिष्ठा ने ये सवाल उठाया जो उनकी पुत्री हैं कि आप वहाँ जो भी बोलेंगे ये ठीक है कि आप RSS की लाइन नहीं लेंगे, उनका कहने का लुब्बुलुबाब ये था, लेकिन जो आपकी छवि, आपकी जो तस्वीर दर्ज होगी उसको RSS किस रूप में प्रचारित करेगी। और हम सब जानते हैं गांधी जी के बारे में वो कहते हैं, अंबेडकर के बारे में, जेपी के बारे में, तो जेपी तो ठीक है, मैं मानता हूं कि जेपी का एक समय तक एक एक दौर में RSS के प्रति थोड़ा लगाव हो गया था, लेकिन उन्होंने बाद में RSS को खारिज भी किया।
गांधी, अंबेडकर,
गांधी जी के बारे में ये कहते हैं, 1934 की बात करते हैं, गांधी ने क्या कहा, प्यारेलाल ने अपनी किताब में दर्ज किया है इसको, जो उनके सेक्रेटरी थे, उन्होंने कहा कि भाई किसी ने बापू से पूछा, बापू आपको अनुशासन उनका देखने को मिला, आपको अच्छा लगा क्या? तो उन्होंने कहा अनुशासन तो नाजी और हिटलर में भी काफ़ी था, वो भी अनुशासित अपने को कहते थे। ये महात्मा गांधी के शब्द हैं, ये मेरे नहीं हैं, और ये प्यारेलाल ने दर्ज किया है। इसके अलावा गांधी जी ने इनको सांप्रदायिक संगठन कहा था, वो भी प्यारेलाल ने दर्ज किया है। प्यारेलाल ने महात्मा गांधी की नृशंस हत्या के लिए जिन संगठनों पर जिम्मेदारी डाली है उसमें बहुत सारे ऐसे संगठन हैं, मैं एक नाम नहीं लेना चाहता किसी का, लेकिन प्यारे लाल को अगर दर्ज किया जाए, उनको अगर उद्धृत किया जाए, तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, हिंदुत्ववादी संगठन, हिंदू महासभा आदि सबके बारे में उन्होंने जिक्र किया है महात्मा गांधी के बारे में।
जब करंट प्राइम मिनिस्टर की बात की जाए, modi जी की बात की जाए, संघ में लगातार उनकी क्लासें लगती रही हैं, भाजपा का पूरा मंत्रिमंडल जाता है, वहाँ बैठता है और रिपोर्ट करता है कि एक साल में उन्होंने क्या किया है। पर जब जैसा आपने कहा कि सरकार की अगर गतिविधियों के बारे में बात की जाए तो उसके बारे में प्रणव मुखर्जी ने कोई चर्चा नहीं की। अगर 2019 के चुनावों को ध्यान में रखा जाए तो ये दर्शा क्या रहा है, क्योंकि एक महत्वपूर्ण समय में जब 2019 के चुनाव बस एक साल दूर रह गए हैं, क्या RSS इस पूरे इवेंट को यूज नहीं करेगा अपने पक्ष में?
सौ फीसदी। और ये इसीलिए शायद हुआ था क्योंकि देखिए मीडिया में जिस तरह का कवरेज हुआ, कई दिनों से टेलीविजन, ऐसा लगता था कि प्रणव मुखर्जी के दौरे के मद्देनज़र भारतीय टेलीविजन इंडस्ट्री ने, खासकर प्राइवेट चैनलों ने अपना एक प्रकल्प तैयार कर लिया है, एक प्रोजेक्ट तैयार कर लिया है कि RSS को चौबीसों घंटे का कैसे कवरेज देना है।
लाइव कवरेज दिया जा रहा है।
जी हाँ, और मैं नहीं समझता कि नरेंद्र modi जी RSS के दफ्तर में कभी गए होंगे तो इस तरह का कभी कवरेज हुआ होगा जितना प्रणव मुखर्जी के वहां जाने पर हुआ। पहली बात तो यह है, राष्ट्रपति न जाने कितने कार्यक्रमों में जाते हैं, पूर्व राष्ट्रपति, कभी ऐसा कवरेज आपने देखा? कभी नहीं। तो हमारा ये कहना है कि इसके पीछे भारत का जो कॉरपोरेट है वह भी इसमें कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है। इसीलिए मैं मानता हूं कि ये पूरी तरह राजनीति प्रायोजित, कारपोरेट प्रायोजित था और कहीं ना कहीं संघ उसमें एक बहुत बड़ा ब्रिज का काम कर रहा है कारपोरेट और पॉलिटिक्स के बीच में। तीसरी बात जो मुझे ऐसा लगता है कि 2019 के चुनाव के कॉन्टेक्स्ट में RSS, जैसा मैंने कहा कि mohan bhagwat जी बहुत प्रतिभाशाली, चतुर संगठक हैं RSS के, मैं ये मानता हूं। उनको असलियत मालूम हो गई है कि उनकी जो सरकार है, उसका जो नेतृत्व है, उसको अपने बल पर शायद बहुमत नहीं मिलने वाला है, और अगर विपक्ष यूनाइट हो गया तो शायद विपक्ष की स्थिति बहुत अच्छी हो सकती है, इसके बावजूद कि विपक्ष में बहुत सारी कमजोरियां हैं। तो अपने बल पर बहुमत न मिलने का जो एक खतरा है RSS के लिए, वो कहीं ना कहीं वो तरह-तरह के ऑप्शंस पर विचार कर रहे हैं। यह भी अटकलें लगाई जा रही हैं कि प्रणव मुखर्जी जी के जो एक सॉफ्ट हिंदुत्व रहा है उनके अंदर हमेशा से, उनके आचरण को देखिए, उनके पॉलिटिकल प्रैक्टिसेस को देखिए, तो वो जो सॉफ्ट हिंदुत्व है उसको कैसे आ, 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 थोड़ा स्ट्रेंथन किया जाए और उसको एग्जैक्टली exactly.
और वो ऑपोजिशन के कॉमन फेस की तरह प्रोजेक्ट किया जाए।
तो एक ये भी है कि इनका उपयोग हम कितना कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उनको कोई प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट ही वो बनाएंगे या बनाना चाहेंगे। RSS एक ऐसा संगठन है जो प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट अपने आदमी को ही बनाना चाहता है, लेकिन कल्पना कीजिए कि कोई बीच का रास्ता अगर अख्तियार करना हो, RSS के किसी प्रोडक्ट पर सहमति नहीं बनती है और एक कॉमन कोई बाहर से नाम लेना हो तो हो सकता है एक सहूलियत का नाम प्रणव मुखर्जी बन जाए, क्योंकि प्रणव मुखर्जी राजनीतिक रूप से महत्वाकांक्षी हैं। ये हमने मिसेज इंदिरा गांधी की हत्या के बाद के दौर में भी देखा है, जिसकी वजह से उनका कांग्रेस से उनको बाहर किया या वो बाहर हो गए थे। तो महत्वाकांक्षी हैं और श्रीमती इंदिरा सोनिया गांधी इस बात को भली भांति जानती रही हैं, क्योंकि उनके पति राजीव गांधी उस वक्त जब प्रधानमंत्री बने थे तो उसके ऐन पहले ये प्रणव मुखर्जी वाला एपिसोड हुआ था। और संभवतः यही कारण है कि प्रतिभा या कामकाज के बारे में या याददाश्त जो है हिस्ट्री हिस्ट्री की डेट्स वगैरह के बारे में, पार्लियामेंट्री प्रैक्टिस के बारे में प्रणव मुखर्जी की विशेषज्ञता के बावजूद सोनिया गांधी ने उनको प्रधानमंत्री पद के लिए कभी उपयुक्त नहीं समझा। यहाँ तक कि राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए भी सोनिया गांधी बिल्कुल उनके नाम पर सहमति नहीं, सहमत नहीं थी, बल्कि वो गोपाल कृष्ण गांधी से लेकर और बहुत सारे नाम चल रहे थे उस वक्त जो मुझे याद हैं। लेकिन वो स्थितियाँ ऐसी बनी अपोजिशन में कि आ, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस जो थे वो इस तरह से उनका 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 बिहेवियर था या इस तरह का स्टैंड था कि और कुछ हमको लगता है कि कारपोरेट दबाव भी रहा होगा कि प्रणव मुखर्जी का नाम अचानक आया और राष्ट्रपति के रूप में वो उनका कैंडिडेचर डिक्लेयर हुआ। लेकिन माफ़ कीजिएगा, तब BJP RSS ने उनको सपोर्ट नहीं किया, उन्होंने कैंडिडेट अपना पुटअप किया था। और इस बार भी वो चाहते थे कि उनको पाँच साल और मिले, जो उनके नज़दीकी लोग हैं, लेकिन RSS BJP की तरफ से उनको पाँच साल नहीं दिया गया और वो कोविंद साहब को ला दिए। तो मेरा कहना है कि all of sudden Pranab Mukherjee के प्रति श्रद्धा और प्रेम जो जागा है ये पिछले सात आठ महीने का है। आप याद कीजिए, प्रणव मुखर्जी जब अपने कार्यकाल के अंत में थे तो प्रणव जी ने एक बार राष्ट्रपति के रूप में mohan bhagwat जी को राष्ट्रपति भवन में भोज पर बुलाया और लंबा डिस्कशन किया। हम कोई नहीं जानता क्योंकि वो निजी भोज था, हालाँकि राजकीय भोज था, लेकिन दो ही लोग वहां थे, सेक्रेटरीज वगैरह रहे होंगे, प्रेस ब्रीफिंग भी नहीं हुई, और भी कई मुलाकातें हुई प्रणव मुखर्जी की और उन mohan bhagwat की। तो इन इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी लेड गवर्नमेंट के जितने निगेटिव अनकॉन्स्टिट्यूशनल कई स्टैंड थे, कई फैसले थे, उसको उन्होंने समर्थन दिया। जैसे अरुणाचल में राष्ट्रपति शासन, उन्होंने उत्तराखंड में जिस तरह का डिसीजन लिया और कोर्ट ने उलट दिया।
जी, उलट दिया।
प्रणव मुखर्जी अपने को बहुत ट्रेडिशनल कांग्रेसी कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में यकीन करने वाला, उन्होंने एक बार भी इस्तीफे की पेश पेशकश नहीं की। और जहां तक मेरी जानकारी है, कलाम साहब ने तो, जो कि ये पॉलिटिकल थे, लेकिन उन्होंने तो पेशकश कर दी थी बिहार के प्रसंग में, हालांकि उसको नहीं एक्सेप्ट किया गया या, या उसको प्रधानमंत्री के लेवल पर ही ख़त्म कर दिया गया मामला। लेकिन समझा जाता है कि उन्होंने पेशकश की थी। इसके अलावा फांसी के जो मामले थे बहुत सारे लंबित, उसमें सर्वाधिक जो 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 दया की याचना की जाती है उसको खारिज करने का फैसला, तो प्रेसिडेंट के रूप में आ, कोई प्रणव मुखर्जी का कार्यकाल बहुत ही शानदार नहीं है।
लगातार उसे लगातार खारिज किए हैं,
मैं समझता हूं कि भारत के राष्ट्रपति जितने हुए हैं आज़ादी के बाद से, उसमें के आर नारायणन जैसा राष्ट्रपति आपको खोजे नहीं मिलेगा। उसके हिसाब से प्रणव मुखर्जी कहीं नहीं ठहरते। तो इसलिए मुझे लगता है कि RSS और BJP का उनके प्रति एक अच्छा ओपिनियन भी है राष्ट्रपति के कार्यकाल के दौरान भी, और कांग्रेस के मौजूदा नेतृत्व से उनको एक चिढ़ भी है प्रणव मुखर्जी को। और अंत में एक बात और जरूर कहूँगा कि इन दिनों राहुल गांधी की जो अगुवाई में कांग्रेस जो है थोड़ा एक शिफ्ट दिखाई देता है, जो सोनिया गांधी के ज़माने से भी शिफ्ट है अलग। वो यह है कि कुछ सबाल्टर्न जो एक सेक्शंस में प्रवेश करने का, बहुत सारे पदाधिकारियों की नियुक्ति वगैरह के मामले में भी वो ज़्यादा समावेशी सोच है।
कोशिश है।
डेमोक्रेटिक सेकुलर ऑर्गेनाइजेशंस के प्रति भी एक व्यापक गठबंधन की बात बहुत इनिशिएटिव के साथ, पहलकदमी के साथ वो कर रहे हैं। प्रणव मुखर्जी और उनकी तरह के जो कांग्रेसी नेता हैं, ये चीज़ें बहुत पसंद नहीं किया करते थे। तो मुझे लगता है कि इन कारणों से भी प्रणवदा शायद नहीं चाहते कि कांग्रेस को एक बड़ी मोर्चेबंदी में 2019 के लिए कामयाबी मिले। तो यह भी एक कारण हो सकता है RSS और प्रणवदा के बीच में एक दोस्ताना रिश्तों की शुरुआत का।
शुक्रिया उर्मिलेश, अगले हफ्ते एक नए मुद्दे के साथ हम फिर एक बार आपके साथ जुड़ेंगे। धन्यवाद। न्यूज़क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।